हेई, what's up guys, welcome to youtube, तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं html text formatting, तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, html text formatting होता क्या है तो किसी website को आप visit करते हैं, तो वहाँ पर आप देखते हैं कि text का background color होता है या text bold होता है, या text cursive होता है, या text के नीचे line लगी होती है तो ये सारी चीज़ आती है under text formatting, तो इस वीडियो के अंदर में आपको 5 text formatting tags बताऊंगा बाकी बहुत से tags हैं इस तरह के, उन सारे tags को पढ़ने के लिए आपको visit करनी पड़ेगी एक website जिसका नाम है w3school या आप जा सकते हैं tutorials point में, description में मैं link दे दूंगा website की, वहाँ पर जाके आप बाकी tags के बारे में पढ़ सकते हैं तो आज की इस video को अब start करते हैं, तो एक side मैंने open किया है text editor जिसका नाम है sublime और दूसरी side मैंने open किया हुआ है web browser जहां पे हमारी file run होगी तो यहां पे मैंने पहले से ही p tag का use किया है p tag और h1 tag तो इन दोनों tag की मदद से हम text को show करवाते हैं अगर आपने previous video नहीं देखी है उस video में मैंने आपको बताया है पूरे structure के बारे में और p tag और h1 tag के बारे में तो आप वो video देख सकते हैं उसकी description में आपको link मिल जाएगी तो start करते हैं आज की video को अब अच्छे say तो सबसे पहले हम सीखने वाले हैं bold text क्या चीज़ होती है तो कोई भी text आप देखते हैं अगर वो थोड़ा मूटा दिखाई देता है तो इसको कहते हैं bold text bold text का tag है हमारे पास b tag किसी भी text को for example जैसे कि यहां पर learning html text formatting में ने लिखा है heading 1 में तो आप देख सकते हैं इसका text मूटा है और p tag का text बहुत वीक जैसा है थोड़ा पतला है लेकिन अगर इस text को हमें मूटा करवाना हो तो वो कैसे करवाएंगे हम ओके तो वो करने के लिए हमें चाहिए होता है और p tag तो कोई भी text हो उसको b tag की मदद से हम बोल्ड करवा सकते हैं for example यहां पर text लिखा है मैंने इसको हम बोल्ड करवाते हैं तो यहां पर text को हमें बोल्ड कराना है तो text को हमें लिखना पड़ेगा बी tag के अंदर तो यहां पे angular brackets लगाएंगे और angular brackets के अंदर लिखेंगे B और जो भी tag हम start करते हैं उसे close भी करना होता है तो text के end में जाके इसे close कर देंगे और ctrl s और इसे refresh करते हैं और यहां पे text का text हो गया हमार पास bold ओके एक और तरीका है text को bold करनेगा जो की है लिखना है strong B की जगा आप strong लिख सकते हैं और end में इसको close भी strong से ही करेंगे और ctrl s और run और आप देख सकते हैं अभी तक वो impact है क्योंकि B tag और strong tag दोनों एक ही काम करते हैं next चीज है italic text हमारे text को data करना वो चीज हम italic text की मदद से कर सकते हैं इसका tag है itag, itag की मदद से हम italic text create कर सकते हैं तो जो भी text को आपको italic बनाना है उसको under लिखना पड़ेगा हमें itag के अंदर, तो itag यहाँ पे लगाएंगे और itag को close कर देंगे close करने को बात और रिफ्रेश और यहाँ पे यह text हो गया italic, learning html text formatting को भी हम italic कर लेते हैं तो itag और and maybe itag, जो जो letter को जो word को आपको italic करना है आपको उस word या उस letter को लिखना पड़ेगा under itag refresh और यहाँ पे text हो गया हमारा पूरा itag, यहाँ पे हमारा itag हो गया यहाँ पे आप देख सकते हैं सभी में itag आगया ऐसा क्यूं हुआ, because यहाँ पे मैंने इसे close नहीं किया था तो close करने के लिए हमेशा slash लगाना होता है मैं यहाँ पे slash लगाना भूल गया यहाँ पे slash लगाते हैं अब यह close हो गया अच्छा से अब फिर से refresh करते हैं अब सिर्फ h1 heading हमारी italic में आई और italic text italic में आया next चीज है marked text जो भी important word होता है for example आप school में जाते हैं या college में जाते हैं आपके teacher कहते हैं कि बेटा इस line को underline कर लो यह important है आप marker लेते हैं और उस चीज को underline कर लेते हैं उससे आपको पता लग जाता है यह text important है तो उसी तरह से हम html में भी mark कर सकते हैं text को उसके लिए use होता है mark tag तो यहाँ पे mark tag हम लगाएंगे mark लिखेंगे और tag को close कर लेंगे angular bracket slash और उसके बाद फिर से mark और sorry यहाँ पे कलत हो गया था और यह close कर लिया और refresh और आप देख सकते हैं यह yellow color में mark हो गया अब यह yellow color में क्यों mark हुआ because yellow color default color है mark का अगर आप इसको red color में करना चाहते हैं या किसी और color में आपको use करने पड़ेगी CSS तो मैं इस tutorial में CSS नहीं बताता CSS के लिए मैं अलग से tutorial बना रहा हूं लेकिन तब भी मैं आपको बता देता हूं तो यहाँ पे हम inline CSS का use कर सकते हैं और यहाँ पे लिखेंगे color और यहाँ पे कोई भी color हम दे सकते हैं इसको red sorry हम यहाँ पे background color देना चाहते हैं तो background color लिखेंगे और red ओके और ctrl s और refresh और यह color हो गया red तो css की मदब से हम coloring वगेरा design कर सकते हैं web page को okay css के tutorials मैं अलग से बना रहा हूं आप वह भी देख सकते हैं description में link मिल जाएंगी या मेरे channel में जाके आप देख सकते हैं अगला है inserted text inserted text क्या चीज़ होती है कोई भी text होता है उसके नीचे आप line देखते हैं तो वह ins tag की मदब से create होता है तो ins tag हम यहाँ पे लगाएंगे ins tag बहुत easy है angular brackets और ins लिखेंगे सिरफ और इस ins को हमें close भी करना है close करने के बाद save करेंगे file को refresh करते हैं और आप देख सकते हैं line आ चुकी है inserted text के नीचे अगला है delete text delete text भी inserted text जैसा है लेकिन इसमें होता क्या है कि जो line होती है text के नीचे नहीं text के बिल्कुल बीच में आती है तो delete text का tag है यहां पे हमारे पास del tag तो del लिखेंगे और close कर लेंगे save और refresh और यहां पे आप देख सकते हैं text में line आ गई तो यह थे html text formatting इस तरह से html text formatting हम करते हैं इसके इलावा बहुत सारे tags हैं उनको सीखने के लिए उनको जानने के लिए आप online देख सकते हैं कोई website visit कर सकते हैं description में मैं लिखते दूँगा और मैंने साथी साथ एक ऐसी वीडियो बिनाई है जिसके अंदर मैंने सारे tags को cover किया है तो आप वह भी देख सकते हैं तो thank you so much for watching this video please like share and subscribe कोई कोशन हो तो comment section में comment कर दें आप आप टेक क्या आप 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 झाल झाल